हलो एब्रिवांद वलकम टो आर यूटूब प्रिपारेशन चेनल दोस्तों में रुबेल और में आज आज आप सबके साहने मोग टेस्ट लेका आया हूँ आज हम डाइरेक्ट रिकूर्टमेंट एक्जाम 2024 कर सो यह जेनरल नोलेज के उपर मोग टेस्ट है सो आप लोग मेरे वाट्सअप नमबर पे बेज देना मेरा वाट्सअप नमबर है 9101-467653 ताकि मैं आपको ग्रूप में एड़ कर सकूँ इदेर वाट्सअप नमबर है दिया हुआ है आप लोग और यह नमबर पे ही पे करना है 9101-467653 उसे वाट्सट बेज देना ताकि ओफिशल ग् देजपूर, दिशपूर, माजुली, एड़ बोड़ पेटा तो कौनसर राइटांस हरोगा इसका जो राइटांस हरे बोह है ओप्शन ए यानि तेजपूर यह याद रखना तेजपूर इस दा कुल्चरेल केपिटल अफ आशंप क्वेशन नमबर टू, कंसिडर दा वुच्त है गो देखना अपलोग, नमबर वन, कंसिटिपूशन गेब एक्स्क्रूशिम जो पारे तो पर्लामेंट तो लेजिस्लेट अपन प्रिवेंटिव डिटेंशन, नमबर टू, प्रोटेक्शन अंडर अर्टिकल 22 इस अवैलेबल अनली इस राइटांस हरे इस और लेजिस्लेट करें प्रिवेंटिव डिटेंशन, तो इसमें जुडिशल डिवीव भी होता है, या कह सेकते हैं, लो बना सकते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन के उपर, नेक्स्ट जो है देखो, प्रोटेक्शन अंडर आर्टिकल 22 इस अवैलेबल फॉर ओल, वैदर इट् लेकिन बहुत फॉरेंट मतलब कह सेकते हैं, एनिमी कंट्री से नहीं होना चाहिए, तो फ्रेंडली कंट्री से होने से फॉरेंटर उनको मतलब सेम प्रोटेक्शन मिलेगा अंडर आर्टिकल 22 इसको मतलब नेशनल अवर्ड विला, प्योली फुकन, रंगापुलिस, विलेज रॉक्स्टर या मिशन चाहिना, इसका जो राइट हैंसर को बहुए अप्शन ए यानि प्योली फुकन Q4, Article 243D of the Indian Constitution includes provision related to which of the following, so Article 243D of the Indian Constitution, कौन सा प्रोविजन मतलब क्या सकते मेंशन किया गया, इस article पे, options है, High Court, District Court, या Reservation in Panchayat, या Option D, Reservation in State Universities, so इसमें जो राइट हैंसर को बहुए options ही यानि, Reservation in Panchayat Q5, which is the last North Bank Tributary of the Brahmobutra within Assam, so Assam में कह सकते, जो last North Bank Tributary, Brahmobutra रिबार का, वो कौन सा है, option सार, Manash, Sharlabanga, Gadadar, Shonkush, so right answer का देखा, option D, यानि, Shonkush Q6, consider the following statement regarding the wildlife sanctuaries of Assam, so Assam के wildlife sanctuary के regarding कौन सा करेक्ट है, option number 1, given wildlife sanctuary is located in Jorhar district, या सही है Q2, बढ़नोदी wildlife sanctuary is located in Baksa and Chirang district, sorry, Baksa and Udalguri district, so यह भी करेक्ट है, number 3, लाखवा wildlife sanctuary is located in Sonitpur, यह कह सकते, गलत है, ठीके, इसमें कौन सा होना चाहिए, लाखवा जो wildlife sanctuary बहु कह सकते, नवागाव district पे है, so आश के लिए इतना ही, thank you so much, और इसमें कौन सा करेक्ट होगा, one and two, so full scale mock test के लिए आप लोग डूबल सा रिकाट बी जोएन कर लो, thank you so much